नमस्कार मैं सुदर्शन सुखानी हूँ और आज 1 जनवरी 2020 है सबसे पहले आप सबको नव वर्ष की बहुत बहुत शुब कामना है और आज ये वीडियो रिकॉर्डिंग मैं खुद कर रहा हूँ इसलिए बहुत अच्छे रिकॉर्डिंग नहीं हो रही है आप उसके लिए म सेलिब्रेशन करते हैं तो मैं रह गया रिकॉर्डिंग के लिए कल हमने बात की थी आज निफ्टी में क्या हो सकता है और निफ्टी के लिए हमने सोचा था कि आज बाजार में उच और नीच दोनों हो सकती है शॉर्ट क्योंकि एफ़ई आज है नहीं वहाँ पर चुटिया है दो और भाजार में उपर भी यहां बिए दोनों तरफ जा सकता है तो आज के लिए हमारे पास कोई ट्रेड नहीं था था कल एक कल लोग्ने में यह उटो और विसे हम यहां पर सिर्फ पश्यान की बात करते हैं लेकिन आज हास करके में मैंने आपसे यह कहा था कि अगर कोई बढ़ियाँ डिप आये तो आप डिप पर पोजिशन लॉंग करके चलें दो जनवरी यानि कल दिश्पतवार को शायद इस लॉंग पोजिशन में मुनाफ़ा हो सकता है आज निफ्टी लगवख सिर्फ 40 पॉइंट की रेंज में घूमता रहा है कुछ किया ही नहीं ये बात हम कल सोच रहे थे कि शायद निफ्टी में आज कोई मूवमेंट नहीं आएगा क्योंकि लोग शामील ही नहीं थे व्यापारी बहुत थोड़े थे जब शाम को निफ्टी बंद हुआ तो वो लगवख एक प्रकार के डिप से ही बंद हुआ था क्योंकि वो उपर गया उपर से नीचे आया कुछ गेंज तो थे कल के मुकाबले वो उंचा ही बंद हुआ लेकिन इंट्राडे में उसमें कुछ पॉइंट्स खोए तो आज आप कभी भी एक पोजिशन ले सकते थे कल के लिए यानि टुमोरो ये काम हम इस वीडियो शो में नहीं करते हैं क्योंकि हम केवल इंट्राडे ट्रेडिंग की ही बात करना चाहते हैं लेकिन आज एक एक ए हलकी तेजी आ सकती है तो आज की पोजिशन लीवी कल हमको कुछ कमा के दे सकती है तो ये तो बात थी आज की कि आज कोई व्यापार होने वाला नहीं था और कल के लिए हम एक लोंग पोजिशन लेके चलें अब बात कल की रह गई वो लोंग पोजिशन क्या बनेगी या नह कल के लिए हमारा रुख़िए कि एक बार बाजार में तेजी का माहन बनना चाहिए। वाजार में थोड़ी थोड़ी हल्की तेजी रहनी चाहिए और आज की पोजिशन की कमाई होगी अगर आपके पास कोई पोजिशन नहीं है तो कल सुबह 15 मिनिट के हाई की उपर आप फिर लॉंग कर सकते हैं ये कल की बात हुई वैसे भी ये वीडियो थोड़ा गरबड हो र कर रहा होगा उसके लिए आप मेफेद से मैं आपको कहता हूं शमा चाहता हूं कल हम फिर मिलेंगे और प्रॉपर वीडियो के साथ भी आप लोग सब को नव वर्ष की बहुत बहुत शुब काम नहीं धन्यवाद